दक्षिण एशियाई देशों में भारत के लिए नेपाल का एक विशिष्ट स्थान है। भारत और श्रीलंका के संबंध हमने जाने और इस बात से वाकिफ हुए कि भारत और श्रीलंका के संबंध मधुर क्यों हैं। और उसमें ऐसे कई मौके आए जब खटास हो सकती थी, लेकिन दोनों ही देशों ने बड़े धैर्य से दोनों के बीच के विवादित मामलों को निपटाया है। और इस प्रकार हमारे संबंध श्रीलंका के साथ अच्छे बने रहे हैं। जहाँ तक भारत नेपाल संबंधों की बात है तो इसकी भौगोलिक स्थिति काफ़ी कुछ भारत और नेपाल के संबंधों को एक दिशा देती है। नेपाल जो है, देखिए नक्शे में भारत के उत्तर पूर्व में एक ऐसा राज्य है जिसको, जिसकी सामरिक दृष्टि से बहुत महत्ता है। सामरिक दृष्टि मतलब सैन्य दृष्टि से, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की दृष्टि से। उसकी स्थिति देखिए, नेपाल के ऊपर चीन, उसके बाद हिमाचल, हिमालय, भारत और तिब्बत, और फिर उधर सीमा में आप देखिए तो सियाचिन ग्लेशियर और जहाँ पर वो चारों पांचों देशों की अंतर्राष्ट्रीय सीमा मिलती है सियाचिन के पास। तो सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण जगह है। साथ ही भारत और चीन के बीच में स्थित होने के कारण नेपाल जो है वो इन दोनों देशों के बीच में एक तरीके से ढाल का काम करता है। ढाल आप समझते हैं ना, युद्ध के समय, लड़ाई के समय जब पहले जब तलवार से लड़ाई होती थी तो एक हाथ में तलवार रहती थी, एक हाथ में ढाल रहती थी। ढाल को अंग्रेजी में कहते हैं buffer, B U double F E R, buffer, यानी अपने बचाव के लिए उस ढाल को रखते हैं, तलवार की मार से अपने को बचाव के लिए। तो ये बचाव के लिए एक तरीके से एक स्टेट का काम करता है, बफर स्टेट, ढाल का काम करता है। चीन के लिए भी ढाल का काम करता है और भारत के लिए भी ढाल का काम करता है। ढाल किनके, किस कारण से? भारत के चीन के साथ जो कटता है उसके बीच में एक ये दीवाल है। ऐसे चीन के लिए भी ये एक दीवार का काम करता है और इसीलिए हम कहते हैं ढाल, बफर स्टेट।
मध्य राज्य, एक हिंदी में इसे हम कह सकते हैं, दोनों के बीच में स्थित मध्य राज्य। चीन जो है वो, वो बारंबार तिब्बत पे अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा था और एक समय आया जब उसने तिब्बत पर के कुछ क्षेत्रों पे कब्जा भी कर लिया। और जब तिब्बत के क्षेत्र में चीन ने अपना कब्जा जमाया है तो भारत के लिए बहुत अहम हो गया है ये क्षेत्र और इस कारण नेपाल का महत्व और बढ़ गया है, क्योंकि वहीं से फिर वो भारत की सीमा से जुड़ जाएगा यदि नेपाल ढाल के रूप में कार्य ना करे तो। तो नेपाल की भौगोलिक स्थिति के कारण इसका महत्व अत्यधिक है और इसका विश्व की अन्य महाशक्तियों द्वारा भी अपने अपने हित में उपयोग करने का प्रयास होता है। और इनके लिए उपयोग किसके खिलाफ? भारत के खिलाफ, भारत के हितों के विरुद्ध इसका प्रयोग करने की जब तब अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कोशिश होती है। इसलिए भारत के लिए ये ज़रूरी है कि वह नेपाल से मधुर संबंध बनाए रखे। दूसरे शब्दों में यदि प्रश्न है कि भारत नेपाल के संबंध मधुर क्यों हैं, तो एक कारण तो ये है हमारी विवशता है मधुर संबंध रखना। उसके अलावा और भी कारण हैं, पर एक कारण आपको स्पष्ट होना चाहिए कि उसकी सामरिक महत्ता, चीन की नज़र, ये इन कारणों से भारत के लिए तिब्बत नेपाल से मधुर संबंध रख, बढ़ाए रखना बहुत ज़रूरी है। और भारत इस बात के लिए हमेशा जागरूक रहा है कि नेपाल के साथ उसके राजनीतिक संबंध, सांस्कृतिक संबंध और आर्थिक संबंध बने ही ना रहें बल्कि मजबूत होते रहें। भारत उसके लिए दो कदम आगे जाता है नेपाल को इन मुद्दों में सहायता देने के लिए, सहयोग करने के लिए, ताकि नेपाल का झुकाव भारत की तरफ बना रहे। ये तो हुई इसकी सामरिक दृष्टि से उसकी महत्ता और भारत के लिए इसकी महत्ता क्या है। अब इतिहास की ओर यदि ध्यान दें तो भारत और नेपाल न केवल राजनीतिक मामले में बल्कि धार्मिक और सांस्कृतिक दृष्टि से भी काफ़ी जुड़े हुए हैं। धार्मिक दृष्टि से भी भारत और नेपाल जुड़े हुए हैं। मैंने जैसा आपको पूर्व में बताया कि नेपाल एकमात्र हिंदू राष्ट्र हुआ करता था। बाद में उसे गुट बाद में उसे उन्होंने ऐसा राष्ट्र घोषित किया जिसमें सभी धर्मों को समानता देने की बात होती है। जैसे भारत क्या है? भारत एक ऐसा राष्ट्र है जहाँ सभी धर्मों को समान नज़र से देखा जाता है। नेपाल में भी ऐसी ही बात हुई, लेकिन मूलतः वह एक हिंदू राष्ट्र है। तो धर्म के मामले में हमारी समानता है।
और ये जो संबंध है, धार्मिक सांस्कृतिक संबंध, ये बहुत पुराने हैं, बहुत ही। I mean भारतीय शास्त्रों के अनुसार तो आप देखेंगे कि भारत के जो मर्यादा पुरुषोत्तम राम, उनकी जो पत्नी सीता नेपाल के जनकपुर प्रदेश के राजा जनक की पुत्री थी। ये तो आपको मालूम है कि सीता देवी राजा जनक की पुत्री थी। तो राजा जनक जनकपुर के थे जो नेपाल में स्थित है, नेपाल के का एक प्रदेश हुआ करता था। ठीक, तो इस प्रकार इन दोनों के संबंधों के पीछे, भारत और नेपाल के संबंधों के पीछे एक धार्मिक कारण भी है और बड़ा लंबा, ऐतिहासिक दृष्टि से बड़ा लंबा। उसके बाद भारतीय स्वतंत्रता के समय नेपाल की जनता वहाँ पर राजतंत्र के विरुद्ध आंदोलन की, राजतंत्र को समाप्त किया और भारत की तरह वह भी वहाँ लोकतंत्र चाहती थी। ऐसे में भारत क्या करेगा? भारत भी चाहेगा कि वहाँ लोकतंत्र स्थापित हो और एक प्रकार से भारत ने नेपाल में राजतंत्र के स्थान पर लोकतंत्र की स्थापना किए जाने के संबंध में एक संधि भी करनी चाहिए, जिसे बाद में तत्कालीन प्रधानमंत्री ने संदेह की दृष्टि से स्वीकार नहीं किया। दूसरे शब्दों में, भारत अपने धार्मिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक संबंधों के मद्देनज़र भारत भी चाहता था कि नेपाल में लोकतंत्र आए और उस दिशा में भारत ने कुछ प्रयास भी किए, लेकिन दुर्भाग्य से वे प्रयास सफल नहीं हुए। भारत के लोकतंत्र स्थापित करने का या लोकतंत्र की दिशा में नेपाल को प्रेरित करने के पीछे उसका मकसद यही था कि दोनों की राजनीतिक व्यवस्था एक होगी और चीन किसी अन्य तरह की राजनीतिक व्यवस्था को लागू न कर बैठे। इसलिए भारत के लिए ये अपरिहार्य भी हो गया कि वो नेपाल के संबंधों को और प्रगाढ़ बनाए और मजबूत बनाए। और इसीलिए 1950 में भारत के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने संसद में कहा था कि जहाँ तक कुछ एशियाई गतिविधियों का संबंध है, भारत और नेपाल के मध्य किसी प्रकार का सैन्य समझौता नहीं है। यह पंडित जवाहरलाल नेहरू का संसद में बयान कि जहाँ तक एशियाई देशों का संबंध है, भारत का किसी से किसी से सैन्य समझौता नहीं है, परंतु नेपाल पर किसी के द्वारा आक्रमण किए जाने पर भारत उसे स्वीकार नहीं करेगा। एक तरीके से भारत ने नेपाल को ये वादा दिया कि आप पर किसी आक्रमण की स्थिति में भारत आपके साथ खड़ा है, और इस प्रकार भारत ने सुनिश्चित किया कि नेपाल भी भारत के पक्ष में रहे। आगे पंडित जवाहरलाल नेहरू अपने भाषण में कहते हैं कि नेपाल पर होने वाला कोई भी आक्रमण निश्चित रूप से भारतीय सुरक्षा के लिए खतरा है। यह बयान पंडित जवाहरलाल नेहरू का 1950 का है, जो ये साबित करता है कि हमारी कितनी कि नेपाल की कितनी अहमियत है भारत की विदेश नीति में। इस प्रकार अपनी सुरक्षा की दृष्टि से भारत नेपाल के साथ अपने संबंध बनाने में सतत प्रयास करते रहा। कुल मिलाकर नेपाल के साथ भारत का मामला ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और धार्मिक संबंधों के कारण तो है ही, पर सबसे अहम बात जो है वह है सुरक्षा का मामला। सुरक्षा की दृष्टि से हमारे लिए नेपाल बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। सन 50 में भारत और नेपाल के मध्य भारत नेपाल संधि भी हुई, जिसके अनुसार दोनों देशों ने स्वीकार किया कि वो एक दूसरे की सुरक्षा की दृष्टि से किसी भी तीसरे देश के हस्तक्षेप को स्वीकार नहीं करेंगे। एक तरीके से समझौता हुआ कि कोई भी तीसरा देश यदि दखल करता है तो वह इन दोनों के स्वीकार्य नहीं होगा। आखिर ये इशारा किस ओर था? किस तीसरे देश के बारे में वो सोच रहे थे? संभवतः चीन, जो सीमा पर रहते हुए सतत नेपाल की ओर अपनी नज़र गड़ाए हुए था और चाहता था कि नेपाल उसकी ओर मुड़े। एक देश के नागरिकों को दूसरे में जाने आने के लिए, रहने के लिए, संपत्ति, उद्योग, व्यापार, ये सभी में एक तरीके से छूट हो गई, यानी मुक्त क्षेत्र। भारत और नेपाल ने एक तरीके से अपनी सीमा को एक तरीके से मुक्त कर दिया। उसके बाद सुरक्षा की दृष्टि से भारत ने संधि की और वादा किया। दूसरा, एक दूसरे के पर किसी भी तरह के हमले को अपना हमला मानने का वादा किया। तीसरा, मुक्त क्षेत्र घोषित कर दिया एक तरीके से, चाहे वो रहने का हो, खरीदने का हो, संपत्ति बनाने का हो, संबंध बनाने का हो, वैवाहिक संबंध आदि, इन सभी मामलों में स्वतंत्रता दी। चौथा, कोई विदेशी हस्तक्षेप स्वीकार नहीं होगा, ये समझौता हुआ। पांचवा, इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि भारत नेपाल की अर्थव्यवस्था सुधारने का दायित्व लेता है। बहुत बड़ी बात थी। भारत की खुद की अर्थव्यवस्था कोई ऐसी नहीं थी कि वो दूसरे देश का दायित्व ले सके, लेकिन ये शायद भारत की विवशता थी, क्योंकि उसे सुनिश्चित करना था कि नेपाल जो है वो भारत के खेमे में रहे, भारत की ओर रहे, और इसलिए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये दायित्व भी लिया और स्वीकार किया कि नेपाल यद्यपि एक बफर स्टेट है, परंतु पूर्ण रूप से स्वतंत्र राज्य है। हमारे लिए वो बफर स्टेट है, लेकिन हम उसकी स्वतंत्रता पर हनन नहीं कर रहे हैं, हम केवल अपनी सुरक्षा के लिए बफर स्टेट के नाते उसको ये सब मदद दे रहे हैं। समझने की कोशिश करिए कि किसी दूसरे देश में दखल नहीं देते हुए उसकी सुरक्षा की व्यवस्था गारंटी देना भारत ने लिया, ये इस बात को साबित करता है कि भारत के लिए नेपाल कितना अहम था।
इस प्रकार भारत और नेपाल के बीच जो संधि हुई वो स्वतंत्रता के लिए, संप्रभुता के लिए और एकता के लिए। नेपाल की स्वतंत्रता बनी रहेगी अक्षुण्य, नेपाल की संप्रभुता बनी रहेगी अक्षुण्य और नेपाल की एकता बनी, भारत उसमें दखल नहीं देगा। ठीक, अब लोकतंत्र की बात आती है। लोकतंत्र पे मैंने बताया कि एक बार भारत ने प्रयास किया था, लेकिन दुर्भाग्य से वहां के तत्कालीन प्रधानमंत्री ने इस संधि के प्रयास को शंका की नज़र से देखा, लोक लोकतंत्र के बढ़ावे की संधि को। तो वो बात तो आगे नहीं बढ़ी, लेकिन नेपाल में राजतंत्र के विरुद्ध लगातार आंदोलन चल रहा था और राजतंत्र के विरुद्ध आंदोलन चलने का कारण था पूरे विश्व में लोकतंत्र का फैलाव, लोकतंत्र की बढ़ती महत्ता। परिणाम क्या हुआ कि नवंबर 1950 में नेपाल के राजा त्रिभुवन नारायण ने विवश होकर अपने राज परिवार सहित राजमहल को छोड़ दिया। ये कब की बात है? 1950। और तुरंत उन्होंने शरण ली भारतीय दूतावास में। देखिए, राजशाही नेपाली जन आंदोलन के दबाव में आकर राजमहल छोड़ती है और भारतीय दूतावास में, और फिर उसके बाद भारत में शरण लेती है। अब राजशाही तो आ गई, लेकिन दुर्भाग्य से नेपाल के अंदर गृह युद्ध प्रारंभ हो गया। गृह युद्ध मतलब कि दो विभिन्न गुटों के बीच लड़ाई हो गई नेपाल के ही अंदर, जो कि भारत के भूभाग से ही संचालित किया गया था, उसे भारत की तरफ से। यह विद्रोह और बढ़ता चला गया और फिर बाद में इसको किसी तरह भारत ने समाप्त करने में मदद की। लेकिन कुल निष्कर्ष, कुल परिणाम कि वहाँ लोकतंत्र की स्थापना हुई और नेपाल के महाराजा शासक बने। अब देखिए, लोकतंत्र की स्थापना हुई और नेपाल के महाराजा शासक बने। अब ये लोकतंत्र की स्थापना के पीछे भारत था, इसमें कोई दो मत नहीं, क्योंकि भारत की जमीन से ही ये सब प्रयास चल रहे थे। फिर भी इसके बाद भी नेपाल की कांग्रेस जो है, नेपाल की जो संसद है, उसका रवैया थोड़ा भारत के प्रति शंकित था और वो सोचता था कि भारत और चीन के साथ समानता होते हुए भी भारत के विरुद्ध जनता को, जनता भड़कते रहे। मतलब जो जनता थी वहाँ की, वो या तो चीन की ओर मुखातिर थी या भारत की ओर। तो कांग्रेस जो है वहाँ की, यानी जो वहाँ की संसद थी, वो लगातार जन आंदोलन को इस बात के लिए प्रेरित करती रही कि वो भारत के विरुद्ध आग उगलते रहें। इसका मुख्य कारण नेपाल द्वारा भारत और चीन के साथ समानता का आधार बना रहे, ऐसी उनकी चाह थी। वे नहीं चाहते थे कि हम किसी एक ओर झुकें। नेपाल के लिए ये उचित शायद नहीं था कि वो किसी एक ओर झुके, क्योंकि किसी एक ओर का झुकाव मतलब दूसरे देश को एक तरीके से प्रोवोक करना, दूसरे देश को एक तरीके से उकसाना। यदि भारत की ओर झुकता है तो चीन नाराज़ होगा, यदि चीन की ओर झुकता है तो भारत नाराज़ होगा। तो नेपाली संसद चाहती थी कि हम किसी तरह झुकाव न रखें और उस झुकाव के विरोध में कई बार इसने जनता को भड़काने की कोशिश की। और इन्हीं कारणों से उन्नीस सौ चौवन में जो नेपाल, जो एक प्रतिनिधिमंडल सांसदों का, नेताओं का जो भारत से नेपाल गया था, उसे बड़ा प्रतिरोध हुआ और उसके बाद उन्नीस सौ वे लोग वापस आए। भारत को दी जाने वाली सहायता नेपाल के अनुरोध पर ही दी जाती थी, ऐसा बताया गया। पर भारत द्वारा जो धनराशि व्यय की गई, उस धनराशि का भी नेपाल सरकार द्वारा भुगतान किए जाने की कोई शर्त नहीं है। यानी भारत ने निःशर्त बहुत सारी सेवाएँ दी हैं, ऐसा उसने बताया, क्योंकि वहाँ के लोगों को शंका थी कि भारत इन सब सेवाओं की एवज में, चाहे धनराशि चाहे प्रोजेक्ट बनाने के नाम से, भारत नेपाल की स्वतंत्रता सार्वभौमिकता पर नियंत्रण करना चाह रहा है। तो भारत के प्रतिनिधिमंडल ने स्पष्ट किया कि इस पे हमारा किसी भी तरह का कोई शर्त नहीं है, यह निःशर्त दी जा रही है। परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि 1955 में जो महाराजा वहाँ वापस स्थापित हुए थे वो भारत आए और छप्पन में भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो उस समय भारत के राष्ट्रपति थे, वो नेपाल गए। दूसरे शब्दों में बीच का जो दौर है उन्नीस सौ बावन, तिरपन, चौवन का, जिस दौर में नेपाल में कुछ तरीके से भारत विरोधी हवा बहने लगी थी, उसको कंटेन किया गया, उसको रोकने में सफलता पाए और दोनों देशों के बीच में जो रिश्ते थे वो फिर बेहतर हुए। भारतीय राष्ट्रपति ने नेपाल कांग्रेस में भी साफ कहा कि सुरक्षा के लिए हम कोई खतरा नहीं है, नेपाल की शांति और सुरक्षा के लिए हम कोई खतरा नहीं है, और कोई भी खतरा यदि नेपाल को होता है तो भारत की शांति और सुरक्षा के लिए खतरा है। भारत ने बड़े स्पष्ट कहा वहाँ के कांग्रेस में कि नेपाल को कुछ खतरा नहीं होना चाहिए भारत से, नेपाल इस बात में निश्चिंत रहे। लेकिन नेपाल में यदि किसी तरह की अशांति होती है, नेपाल में किसी तरह की सुरक्षा की समस्या होती है, तो उसको हम अपनी अशांति और अपनी सुरक्षा का मामला समझते हैं।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तत्कालीन राष्ट्रपति ने तो एक बात, एक कदम और आगे बढ़ते हुए कहा कि नेपाल के मित्र हमारे मित्र और नेपाल के शत्रु हमारे शत्रु हैं, यानी हम नेपाल की सुरक्षा के लिए भरसक प्रयास करेंगे। इस प्रकार इस काल में पचपन छप्पन के काल में संबंध सुधरते हैं और नेपाल के महाराजा ने भी स्वीकार किया कि भारत जो है वह नेपाल का एक बहुत अच्छा मित्र है। भारत ने नेपाल के विकास के अपने प्रयासों में संयुक्त राष्ट्र सदन संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बनाने के लिए भी प्रयास किया और नेपाल को अंतर्राष्ट्रीय मंच में मान्यता दिलाने के लिए जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता के लिए आवश्यक है, उसने भारत को, नेपाल को बहुत सहयोग दिया। भारत द्वारा बार-बार प्रयास करने से ही 1955 में नेपाल को संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता मिली, जिसे नेपाल ने स्वीकार किया। और साथ ही ये भी घोषित किया कि नेपाल ऐसा कुछ व्यवहार नहीं करेगा जो भारत विरोधी हो। इस प्रकार नेपाल भारत के प्रति अब अपनी निष्ठा बताने लगा और दूसरे शब्दों में नेपाल भारत के प्रयासों की सराहना ही नहीं बल्कि उस पर विश्वास भी करने लगा। तो देखिए कैसे जो ग्राफ है भारत नेपाल के संबंधों का ग्राफ, उसमें कुछ उतार चढ़ाव होता है, लेकिन 1955-56 आते आते स्थिति थोड़ी सुधरती है। अब यहाँ से दूसरा दौर शुरू होता है, उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन से दूसरा दौर शुरू होता है, और वो क्या है कि नेपाल का चीन के प्रति झुकाव और उसके बढ़ते मतभेद। नेपाल का चीन के प्रति झुकाव और भारत से बढ़ते मतभेद। नेपाल की विदेश नीति का आधार क्या रहा है? आपने, यदि आप स्वयं एक नेपाल के नागरिक यदि हों तो आप सोचें कि आप एक ऐसे देश में हैं जो भारत और चीन से घिरा हुआ है, तो आप किस तरीके से अब, और फिर आ, उसकी ना कोई समुद्री सीमा है, ना उसका कोई स्पेस है जिससे वो दूसरी जगह जा सके। अपने वायुयान के लिए उसको इन देशों की अनुमति ज़रूरी होगी वायुसेना के लिए। ऐसी स्थिति में नेपाल के पास क्या ऑप्शंस हैं? नेपाल को दोनों के साथ मित्रता बनाए रखना आवश्यक होगा और या कम से कम ये सुनिश्चित करना जरूरी होगा किसी एक के साथ वह घनिष्ठ संबंध रखे। तो ऐसी स्थिति में नेपाल की विदेश नीति इस बात पर आधारित थी कि जो देश शक्तिशाली दिखता था वह उधर झुकता था।
जो देश समर्थवान दिखता था वह उधर झुकता था। दूसरे शब्दों में नेपाल जो भी शक्तिशाली प्रतीत दिखता था उसके प्रति अपना अधिकाधिक स्वार्थ सिद्ध करे, ऐसा उसका प्रयास रहता था। नेपाल की इस प्रकार की विदेश नीति से भारत नेपाल के संबंधों में खटास आई है, क्योंकि ये ऐसी विदेश नीति थी जो लचर थी, उसमें कोई स्थायित्व नहीं था। तो परिणाम क्या हुआ है कि ने, भारत नेपाल के संबंधों में कई बार ले इस बात को लेकर थोड़ी तनाव हुआ है, तनातनी हुई है। भारत द्वारा तिब्बत के प्रति जो नीति अपनाई गई, तुष्टीकरण की नीति, उसके परिणाम स्वरूप चीन ने भी भारत के पड़ोसी देश नेपाल में रुचि लेना आरंभ कर दिया। अब तुष्टीकरण मतलब क्या होता है? तुष्टीकरण की नीति का अर्थ है ऐसी नीति जिसमें सामने वालों को संतुष्ट करते रहो और प्रयास और संतुष्ट करने का उद्देश्य कि वह शांत रहे। तो सामने वाले को शांत रखने के लिए संतुष्ट करते रहो। जहाँ तक तिब्बत का मामला है, वहाँ पर यही हुआ था। चीन ने तिब्बत के कुछ हिस्से पर कब्जा किया और भारत ने इस बात को नज़रअंदाज इसलिए किया कि वह तनाव नहीं चाहता था, वह युद्ध नहीं चाहता था, वह अंतर्राष्ट्रीय मंच पे उसके पास कई और कई समस्याएँ थीं, उन समस्याओं में ये तिब्बत की समस्या को भी नहीं जोड़ना चाहता था। लेकिन चीन ने भारत के इस तुष्टीकरण, ये चुप रहने की नीति का फ़ायदा उठाया और उसने नेपाल में अपनी दखल बनानी प्रारंभ की। देखिए, भारत ने तिब्बत के मामले में चीन को एक तरीके से माफ़ कर दिया, चीन को एक तरीके से छोड़ दिया कि ठीक है, तुमने कुछ क्षेत्र में कब्जा किया है, छोड़ दिया। लेकिन चीन उसको अन्यथा समझता है। चीन समझने लगा कि भारत कमज़ोर है, शायद भारत शायद हमसे लड़ना नहीं चाहता, भारत शायद हमसे कमज़ोर है और इसलिए वह पीछे है, हटा हुआ है। इस ऐसा भारत के द्वारा कमज़ोर जो दृश्य रखा गया, चीन ने उसको भुनाने की कोशिश की और अब उसने नेपाल में भी दखल देना आरंभ किया और इस उम्मीद में आरंभ किया कि नेपाल में चीन के दखल को भी भारत झेलेगा, उसे उसके प्रति किसी तरह की तीव्र प्रतिक्रिया नहीं करेगा। दूसरे शब्दों में, भारत द्वारा तिब्बत के प्रति अपनाई गई तुष्टीकरण की नीति के फलस्वरूप चीन ने नेपाल में रुचि लेनी शुरू कर दी। तो चीन के नेपाल में रुचि का कारण क्या है? भारत की लचर कमजोर नीति तिब्बत के मामले में, जिसको चीन ने कमजोरी माना।
परिणाम क्या हुआ? भारतीय स्वतंत्रता के पश्चात जो घनिष्ठ संबंध थे, चीन ने उसमें एक तरीके से दखल देना शुरू किया और उन दोनों के बीच में यात्राएँ हुई, चीन और नेपाल के शासकों के बीच में भी यात्राएँ हुई और नेपाल की सुरक्षा और संप्रभुता के लिए अब चीन सामने आता है और उन्नीस में उन दोनों के बीच में एक तरीके की संधि होती है। चीन के प्रधानमंत्री नेपाल की यात्रा करते हैं और संबंध बनाने, अटूट संबंध बनाने का प्रयास करते हैं, नेपाल को आर्थिक सहायता देते हैं और परिणाम क्या हुआ? अब नेपाल जो 1956 के अंत तक भारत के निकट था, वह अब चीन की ओर जाता है। और इसका कारण क्या है कि तिब्बत को लगता है, नेपाल को लगता है कि अब चीन ज़्यादा ताकतवर है। 1960 आते आते नेपाल और चीन के मध्य एक तरीके से काफ़ी निकटता आ जाती है और भारत से दूरियाँ बढ़ जाती हैं। यही 1960 में इन दोनों के बीच में जो एक तरीके से संधि होती है, उस संधि का परिणाम क्या हुआ कि 15 दिसंबर 60 को नेपाल के शाह आकस्मिक कार्य से कांग्रेस के नेतृत्व में 18 माह पुरानी सरकार को गिराते हैं और लोकतंत्र को समाप्त करने का प्रयास करते हैं। ये किसकी शह पे होता है? चीन की शह पे। चीन लोकतंत्र के खिलाफ रहा है, क्योंकि चीन स्वयं साम्यवादी विचारधारा वाला देश है। चीन में एक पार्टी की सत्ता चलती है और वह है कम्युनिस्ट पार्टी। चीन में बोलने की स्वतंत्रता नहीं है, बहुत तरीके के अधिकार नहीं हैं। चीन चाहता था वैसी ही व्यवस्था नेपाल में रहे। परिणाम क्या हुआ कि चीन समर्थित एक गुट हावी होता है और कोशिश करता है कि वहाँ पर तत्कालीन लोकतांत्रिक सरकार अपदस्थ होए और माओवादी सरकार वहाँ पर आए, परंतु इस तरह के षड्यंत्र का परिणाम क्या होता है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में विश्वास करने वाले नेपाली नेता भारत भागते हैं और इस घटना पर भारत को बड़ा दुख होता है। प्रधानमंत्री संसद में इसकी आलोचना होती है और फिर उसके बाद इस सब के परिणाम स्वरूप नेपाल के महाराजा महेंद्र नाथ शाहदेव भारत पर नेपाल के आंतरिक मामलों में दखल देने का आरोप लगाते हैं।
1960 में नेपाल के नेता भारत भाग के आते हैं। वे लोग जो लोकतंत्र में विश्वास करते थे, भारत उनको शरण देता है, लेकिन नेपाल के राजा इसे एक हस्तक्षेप मानते हुए आलोचना करते हैं और यहाँ भारत और नेपाल के बीच कटुता चरम सीमा पर पहुँचती है। लेकिन ये सब किसके इशारे पे हो रहा था? ये सब चीन के इशारे पे हो रहा था। चीन समर्थित कुछ दल भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था के तो खिलाफ थे ही, भारत के खिलाफ थे ही, और भारत के बढ़ते प्रभाव को भी नेपाल में रोकना चाहते थे। आगे चीन और नेपाल संधि करते हैं। भारतीय सुरक्षा की उपेक्षा करते हुए नेपाल ने चीन को ल्हासा और काठमांडू में सड़क मार्ग की अनुमति दी और भी कुछ ऐसे कार्य किए जिससे कि चीन और नेपाल के बीच के बढ़ते मैत्रीपूर्ण संबंध स्पष्ट हो जाते हैं। निष्कर्ष ये कि भारत कि नेपाल का भारत से जो संबंध है उसमें सतत उतार चढ़ाव है और उस उतार चढ़ाव का मुख्य कारण चीन है, जो नेपाल पे नज़र बनाए हुए है, जो नेपाल को अपने खेमे में लाना चाहता है सामरिक कारणों से, जो नेपाल को अपने खेमे में लाना चाहता है साम्यवादी व्यवस्था को लागू करने के लिए, जो नेपाल को अपने खेमे में लाना चाहता है भारत के प्रति आक्रामक रुख अपनाने के लिए। यही कारण था कि उन्नीस सौ बासठ में जब भारत और चीन की लड़ाई हुई तो नेपाल तटस्थ रहा। नेपाल ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं की, उसने चीन को आक्रामक घोषित नहीं किया और एक तरीके से न्यूट्रल रहा, जो भारत के लिए बहुत बड़ा सदमा था, क्योंकि चीन के द्वारा भारत पर हमला उसी के क्षेत्र के आसपास से हुआ था। नेपाल ने इस पर कोई आपत्ति नहीं बताई, वो न्यूट्रल बना रहा, जो जिससे उन्नीस सौ बासठ में भारत और नेपाल के संबंध बिल्कुल नीचे रसातल पे थे।